चलिए आपको बताते हैं कि इस हिंसा की शुरुआत क्यों और कैसे हुई। पूरे मणिपुर में जिस तरह का माहौल है, इस माहौल के पीछे की असली वजह आखिर क्या है, क्यों इस तरह से पूरा मणिपुर तहस नहस हो गया। मणिपुर के 16 जिलों के राज्य की राजधानी इंफाल बिल्कुल बीच में है। क्षेत्रफल के हिसाब से इंफाल राज्य की भूमि का केवल 10 परसेंट हिस्सा है, लेकिन आबादी के लिहाज से देखें तो यहाँ राज्य की सत्तावन परसेंट आबादी रहती है। इंफाल के चारों तरफ का 90 परसेंट हिस्सा पहाड़ी क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में राज्य की 43 प्रतिशत आबादी रहती है। अगर हम केवल इंफाल घाटी की ही बात करें तो यहाँ सबसे ज्यादा आबादी मैतेई समुदाय की है। इस समुदाय के लोग ज्यादातर हिंदू होते हैं। राज्य की कुल आबादी में मैतेई की हिस्सेदारी करीब तिरपन परसेंट बताई जाती है। राजनीतिक रूप से भी मैतेई समुदाय का खासा वर्चस्व माना जाता है। इसे ऐसे समझ सकते हैं कि 60 विधायकों वाली मणिपुर विधानसभा में 40 विधायक मैतेई समुदाय से आते हैं। मैतेई राजाओं का शासन म्यांमार में छिंदविन नदी से लेकर मौजूदा बांग्लादेश की सूरमा नदी के इलाकों तक फैला हुआ था। भारत में शामिल होने के बाद ये समुदाय राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र के 9 फीसदी भूभाग पर ही सिमट गया है। मैतेई समुदाय के बुजुर्गों के मुताबिक उन्होंने सत्रहवीं और अठारहवीं सदी में हिंदू धर्म को स्वीकार कर लिया था। वहीं दूसरी तरफ मणिपुर के पहाड़ी इलाकों में 33 मान्यता प्राप्त ट्राइब्स यानी जनजातियां रहती हैं। इनमें प्रमुख रूप से नगा और कुकी ट्राइब हैं। ये दोनों जनजातियां मुख्य रूप से ईसाई धर्म को मानती हैं। इसके अलावा मणिपुर में 8 से 8 प्रतिशत आबादी मुस्लिम और सनमही समुदाय की है। मणिपुर में पहाड़ी ट्राइब्स को आर्टिकल 371 सी के अंतर्गत स्पेशल स्टेटस, ये स्टेटस मैतेई समुदाय को नहीं मिलती। इसके अलावा यहाँ भूमि सुधार अधिनियम की वजह से मैतेई लोग पहाड़ी इलाकों में जमीन खरीद कर बस नहीं सकते। वहीं दूसरी तरफ ट्राइबल्स को पहाड़ों से घाटी में आकर बसने पर कोई रोक नहीं है। ये रियायत भी दोनों समुदायों में मतभेद का बड़ा कारण बताई जाती है। मणिपुर की स्केड्यूल ट्राइब डिमांड नेतृत्व में मैतेई समुदाय साल 2012 से सेंट का दर्जा दिए जाने की मांग कर रहा है। मैतेई का तर्क है कि उन्नीस सौ उनचास में मणिपुर के भारत में विलय से पहले उन्हें एक जनजाति के रूप में मान्यता दी गई थी, लेकिन भारत में विलय के बाद उनकी ये पहचान समाप्त हो गई। इसके बाद मामला मणिपुर हाई कोर्ट पहुंचा। इस पर सुनवाई करते हुए मणिपुर हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से 19 अप्रैल को 10 साल पुरानी सेंट्रल ट्राइबल अफेयर की सिफारिश प्रस्तुत करने के लिए कहा था। इस सिफारिश में मैतेई समुदाय को जनजाति का दर्जा देने के लिए कहा गया है।
कोर्ट ने मैतेई समुदाय को एसटी स्टेटस देने का आदेश दिया। अब हाई कोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। Chief justice justice P S Narasimha और जस्टिस जे बी पारदीवाला की बेंच केस की बेंच केस है। हाई कोर्ट के फैसले के बाद हिंसा की शुरुआत राज्य के चुराचंदपुर जिले से हुई। कुकी आदिवासी बाहुल्य इस जिले में गवर्नमेंट लैंड सर्वे में 28 अप्रैल को the indigenous the indigenous tribal leaders forum देखते ही देखते इस बंद ने हिंसक रूप ले लिया। उसी रात तुईबोंग एरिया में उपद्रवियों ने वन विभाग के ऑफिस को आग के हवाले कर दिया। 27 28 अप्रैल की हिंसा में मुख्य तौर पर पुलिस और कुकी आदिवासी आमने सामने थे। इसके ठीक पांचवें दिन यानी तीन मई को all tribal students union of Manipur ने आदिवासी एकता मार्च निकाला। ये मैतेई समुदाय को एसटी का दर्जा देने के विरोध में था। यहीं से स्थिति काफी बिगड़ गई। आदिवासियों के इस प्रदर्शन के विरोध में मैतेई समुदाय के लोग खड़े हो गए। हिंसा की शुरुआत के बाद अफवाह फैली कि मैतेई समुदाय की महिला के साथ रेप हुआ है। इस खबर के बाद मैतेई समुदाय के लोग 4 मई की दोपहर करीब तीन बजे 800 से 1000 लोग भी फेनोम गांव में घुस आए थे। उन्होंने गांव में तोड़फोड़ करने, संपत्तियां लूटने के बाद घरों को आग लगा दी थी। यहां से कुकियों का एक परिवार जिसमें पांच लोग थे वो जान बचाने के लिए अपने पड़ोसियों के साथ जंगल में भाग गए। इनमें दो पुरुष और तीन महिलाएं शामिल थीं। उनमें छप्पन वर्षीय एक व्यक्ति, उसका 19 वर्षीय बेटा और 21 वर्षीय बेटी के अलावा 42 वर्षीय और बावन वर्षीय महिलाएं भी शामिल थीं। बाद में पुलिस ने उन्हें जंगल से रेस्क्यू कर उनको लेकर पुलिस स्टेशन जाने लगी। उसी वक्त मैतेई समुदाय के लोगों की भीड़ वहां पहुंची और उन्होंने पुलिस वालों का रास्ता रोक लिया। सभी पांच लोगों को पुलिस से वो भीड़ छीन कर ले गई। पांच लोगों में से भाई और पिता को भीड़ ने मार डाला। तीन महिलाओं को नग्न करके उनके साथ दरिंदगी की बाद में ये महिलाएं किसी तरह वहां से भाग गईं, जिसके वीडियो 19 जुलाई को सामने आई। भीड़ की दरिंदगी से ये तीनों महिलाएं इस कदर डर गई थीं कि शिकायत दर्ज करवाने की हिम्मत तक नहीं कर पाईं। 18 मई को गांव के कुछ लोगों ने शिकायत दर्ज करवाई। 21 मई को इस मामले में एफआईआर दर्ज हुई। एक महीना बीतने के बाद भी इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं हुई थी, लेकिन 19 जुलाई को वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई। अब तक पांच आरोपियों को गिरफ्तारी हो चुकी है। लेकिन सवाल ये उठता है कि मणिपुर के सीएम एन बीरेन सिंह, जो खुद दलित समुदाय के हैं, उन्हें तकरीबन दो महीने तक इस घटना के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। जिस राज्य के सीएम को ये ही नहीं पता कि उनके राज्य में कुछ चल रहा है, वो अपने राज्य के लिए क्या कार्य कर सकते हैं, ये तो आप सभी के सामने है। मणिपुर में हालात सुधरने की बजाय बिगड़ते ही जा रहे हैं।
अब इसकी आग इंफाल तक पहुँच गई है। आपको बता दें, गारी इलाके महिलाओं का जबरदस्त प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। उन्होंने टायर जलाकर आगजनी की कोशिश। इस दौरान उनकी पुलिस से झड़प हुई। फिलहाल हालात पर काबू पाने के लिए पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को खदेड़ दिया है। साथ ही इस इलाके में पुलिस और आर्मी मार्च कर रही है। एक दिन पहले भी इस घटना के विरोध में लोग सड़कों पर उतर आए थे। इतना ही नहीं, गुस्साई भीड़ ने शुक्रवार को एक आरोपी का घर भी जला दिया था।
वायरल वीडियो है, उसी वजह से काफी लोग निराश है निराश है, टेंशन है, क्योंकि ये अपने सोसाइटी में ऐसा ही लड़की लोग को माँ समझता है और माँ लोग को ऐसा ही बेइज्जती करना ये नहीं होता। तो इसीलिए आज स्टेट वाइड स्टेट वाइड इसका प्रोटेस्ट कर रहा है अगेंस्ट the जो हुआ है नेकेट करके अपने बहन लोग को जो किया है, उसी के लिए स्टेट वाइड प्रोटेस्ट हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, हर एक जगह में कर रहा है कि ओ, उसको जो गुनाहगार है उसको करा से करे से करे सजा दे और इसको एक्शन ले ले लीगली। तो कल उसके घर भी जो एक्यूज नंबर वन है वो जो पहले पकड़ा था एक, उसके घर भी बस्ती का मैरा पाई भी इमा लोग आके जला दिया। तो मतलब ये मणिपुर सोसाइटी जो है ये क्राइम अगेंस्ट वुमन जो है इसके अगेंस्ट में है, वुमेन्स लोग को माँ मानता है। तो इसीलिए आज पूरा स्टेट वाइड स्टेट वाइड हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में आप मिलेंगे प्रोटेस्ट, ऐसा ही चीज को दोबारा नहीं होना चाहिए बोल के। तो अभी हमने वो गुनाहगारी लोग को अभी एकदम पुलिस की तरफ से आ, कोशिश कर रहा है कि अभी तक मैं चार तो पकड़ लिया और जो जो इन्वॉल्व है उसको सब पकड़ेंगे, सब पकड़ेंगे और हम एग्जाम्पलरी पनिशमेंट देने की कोशिश करेंगे। हम लोग सरकार की तरफ से पूरा जोर लगाएँगे।
तो आप कह रहे हैं चार लोग पकड़े गए हैं। आज जो जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहा है, आपने किसी से मुलाकात की जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनसे या कुछ ऐसा?
हम अभी जाएँगे, हम अपने एमएलए लोग, मिनिस्टर लोग हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में जा जाके मिल रहा है कि सबको शांति रखने के लिए शांति से काम करना है और लीगली लॉ की मदद से जो भी करना है लॉ की थ्रू से करना है। और सरकार ने इतना इतना हम लोगों ने पकड़ लिया है और मतलब ये प्रोटेस्ट जो है सरकार की आ, सरकार को ताकत देने के लिए, सरकार को पूछ रहा है कि जल्दी से जल्दी वो लोग को आ, पकड़ के वो जो लीगल के जो देना है उसको पनिशमेंट देने के लिए उसी हिसाब में बना कर रहा है ये प्रोटेस्ट।